Hi friends, myself Manoj Gurjar. You are most welcome to our YouTube channel medcom study. Today's our topic is gluconeogenesis. आज हम स्टडी करने वाले हैं gluconeogenesis के बारे में। gluconeogenesis के gluconeogenesis की यदि बात करें, gluconeogenesis होता क्या है? ये है synthesis of glucose from non carbohydrate compound. ये क्या है? Synthesis of glucose from non carbohydrate compound. Non carbohydrate compound से ग्लूकोज की synthesis is known as gluconeogenesis. अब नॉन कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड क्या होते हैं? नॉन कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड कौन कौन से हैं जिससे ग्लूकोज की सिंथेसिस होती है? तो चार मेजर सबस्ट्रेट हैं या चार मेजर प्रीकर्सर होते हैं या चार मेजर क्या है नॉन कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड्स होते हैं जिनसे क्या ग्लूकोज की सिंथेसिस होती है। कौन कौन से चार मेजर कंपाउंड्स? सबसे पहला है लैक्टेट, एक है ग्लिसरॉल, एक है प्रोपियोनेट या प्रोपियोनिक एसिड और एक है ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड। किस किस से ग्लूकोज बनेगा, किस से किस किस से ग्लूकोज की सिंथेसिस हो सकती है? लैक्टेट से, ग्लिसरॉल से, प्रोपियोनेट से और ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड से। नॉन कार्बोहाइड्रेट कंपाउंड से ग्लूकोज की सिंथेसिस होती है, उसे हम बोलते हैं gluconeogenesis. अब gluconeogenesis की लोकेशन कहाँ है, साइट कहाँ है, कहाँ पे होती है? ये होती है मेनली साइटोसोल में। gluconeogenesis मेनली साइटोसोल में होती है और कभी-कभी क्या है माइटोकॉन्ड्रिया में भी होती है। मेनली इसका जो लोकेशन वो क्या है, साइटोसोल है, ठीक है। इसके अलावा टिश्यू में यदि इसकी लोकेशन देखें तो लिवर, किडनी, और किडनी में भी कहाँ, रीनल कॉर्टेक्स। किडनी में कहाँ, रीनल कॉर्टेक्स। इंपॉर्टेंस की बात करते हैं इसकी। ग्लूकोज इंपॉर्टेंस क्या है gluconeogenesis? जिस gluconeogenesis का इंपॉर्टेंस ये है कि इससे ग्लूकोज सिंथेसिस हो रहा है और ग्लूकोज क्या है, इंपॉर्टेंट सोर्स होता है एनर्जी का ब्रेन और आरबीसी के लिए। ग्लूकोज जो है इंपॉर्टेंट सोर्स होता है ब्रेन और आरबीसी के लिए। किसका? इंपॉर्टेंट एनर्जी सोर्स ब्रेन और आरबीसी के लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंस होता है gluconeogenesis का किसके लिए? ब्रेन और आरबीसी के लिए मेनली। ग्लूकोज जो होता है ओनली एनर्जी सोर्स होता है स्केलेटल मसल के लिए। ग्लूकोज क्या है? ओनली एनर्जी सोर्स होता है स्केलेटल मसल के लिए। स्केलेटल मसल के लिए क्या एनर्जी सोर्स है? ग्लूकोज, ठीक है। इसमें क्या सिक्स एटीपी यूटिलाइज होते हैं gluconeogenesis में। कितने एटीपी यूटिलाइज होते हैं? सिक्स एटीपी यूटिलाइज होते हैं। और सोर्स ऑफ ग्लूकोज जो होता है स्टार्वेशन में वो क्या gluconeogenesis होता है। स्टार्वेशन जो प्रोसेस है उसमें ग्लूकोज का सोर्स क्या है? gluconeogenesis होता है। कब? After the depletion of glycogen storage. Glycogen storage के डेप्लेशन के बाद जब स्टार्वेशन, स्टार्वेशन जब हो, भूख भूखमरी जब होती है तो जब ग्लाइकोजन स्टोरेज समाप्त हो जाता है तो ग्लूकोज का सोर्स कौन सा प्रोसेस होता है, कौन सा pathway होता है? gluconeogenesis होता है, ठीक है। तो हमने क्या क्या पढ़ा? हमने बात की ग्लूकोज की synthesis from non carbohydrate compound is known as gluconeogenesis. चार मेजर प्रीकर्सर या सबस्ट्रेट होते हैं इसके, लैक्टेट, ग्लिसरॉल, प्रोपियोनेट और glucogenic amino acid. Location mainly cytosol में होता है, टिश्यू में होता है, लिवर में और किडनी में।
किडनी में कहाँ होता है? रीनल कॉर्टेक्स में होता है। इंपॉर्टेंस की बात करें तो ग्लूकोज जो होता है इंपॉर्टेंट सोर्स होता है एनर्जी का ब्रेन और आरबीसी के लिए। ग्लूकोज ओनली एनर्जी सोर्स होता है स्केलेटल मसल के लिए। इसमें सिक्स एटीपी यूटिलाइज होते हैं और सोर्स ऑफ ग्लूकोज होता है स्टारवेशन में। स्टारवेशन के समय ग्लूकोज का सोर्स होता है gluconeogenesis. कब? जब ग्लाइकोजन स्टोरेज क्या हो जाता है? डेप्लेट हो जाता है, समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके रिएक्शंस की। रिएक्शंस की यदि हम बात करें तो क्या है, कंप्लीट रिवर्सल नहीं होता है। जो ये gluconeogenesis होता है कंप्लीट रिवर्सल प्रोसेस नहीं है ग्लाइकोलाइसिस का। इसमें क्या कुछ रिएक्शन ही क्या होती है, रिवर्सेबल हो जाती हैं। जैसे इसमें सबसे इंपॉर्टेंट जो रिएक्शन है, एक तो ये है जब ग्लूकोज सिक्स फास्फेट से ग्लूकोज बनेगा, इसमें एक एंजाइम काम आता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज, और एक है फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फास्फेट से बनता है फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट। इस रिएक्शन में एंजाइम जो काम आता है वो कौन सा है, फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेटेज। तो इसमें जो मेनली चार एंजाइम वेरी इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा की एंजाइम इनको, मतलब इनको की एंजाइम बोला जाता है gluconeogenesis का। एक तो होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज, एक तो है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम, एक है फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेटेज एंजाइम, एक होता है पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम, और एक होता है प-, एक होता है फास्फोइनॉल पायरुवेट कार्बोक्सीकाइनेज एंजाइम। चार एंजाइम है जो कि क्या की एंजाइम होते हैं gluconeogenesis का। अब इसमें जो इसकी जो रिएक्शन है इसमें क्या होता है, फास्फोइनॉल पायरुवेट, फास्फोइनॉल पायरुवेट से बनता था पायरुवेट, ठीक है। अब इस पायरुवेट से क्या है, अगेन क्या है, रिवर्स हो जाएगा, रिवर्सल प्रोसेस के द्वारा, रिवर्सल रिएक्शन के द्वारा फास्फोइनॉल पायरुवेट का फॉर्मेशन होता है। कैसे होता है, दो रिएक्शन के थ्रू होता है। देखो फास्फोइनॉल पायरुवेट से बना पायरुवेट, ठीक है। अब पायरुवेट से बनता है oxaloacetate, presence of the pyruvate carboxylase. Pyruvate जो होता है कन्वर्ट हो जाता है ऑक्सैलो एसीटेट में पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ए एटीपी लगता है, बायोटिन कोफैक्टर की प्रेजेंस होती है और कार्बोक्सिलेशन हो रहा है तो सी ओ टू लग रहा है, ठीक है, सी ओ टू ऐड होती है। तो पायरुवेट से जब कन्वर्ट होता है ऑक्सैलो एसीटेट में तो ए बी सी से याद रखेंगे, A for A T P, B for biotin और C for C O two. Enzyme कौन सा है, पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम। अब ये ऑक्सैलो एसीटेट जो होता है ये कन्वर्ट हो जाता है फास्फोइनॉल पायरुवेट में पीपी कार्बो, कार्बोक्सीकाइनेज एंजाइम की प्रेजेंस में। Oxaloacetate convert into the phosphoenol pyruvate, presence of the phosphoenol pyruvate carboxykinase enzyme. यहाँ पे क्या जीटीपी लगता है और सी ओ टू क्या होता है यहाँ पे निकलेगा, डिकार्बोक्सिलेशन होगा, यहाँ पे सी ओ टू निकलेगा, ठीक है। तो ऑक्सैलो एसीटेट कन्वर्ट हो गया फास्फोइनॉल पायरुवेट में, फास्फोइनॉल पायरुवेट से फिर क्या है रिवर्सल रिएक्शन चलेगी, फास्फोइनॉल पायरुवेट से बनेगा two phosphoglycerate, three phosphoglycerate, one three, one three bis phosphoglycerate, उससे बनेगा ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट।
ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट से बनेगा fructose one six bis phosphate. Fructose one six phosphate convert हो जाता है फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, presence of the fructose one six bis phosphatase enzyme. Enzyme very important है, कौन सा एंजाइम है? Fructose one six bis phosphatase enzyme. फिर फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट आइसोमर में चेंज हो जाता है glucose six phosphate, glucose six phosphate में, और ग्लूकोज सिक्स फास्फेट कन्वर्ट होता है किसमें? ग्लूकोज में, presence of the glucose six phosphatase enzyme. Glucose six phosphatase enzyme present होता है लिवर में और किडनी में। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि glucose six phosphatase enzyme absent कहाँ होता है? ये एब्सेंट होता है मसल्स में और एडिपोज टिश्यू। मसल्स और एडिपोज टिश्यू में क्या एब्सेंट होता है? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम। ठीक है, ये बात हो गई इसकी रिएक्शन की। अब हम देखेंगे gluconeogenesis फ्रॉम लैक्टेट। लैक्टेट से कैसे ग्लूकोज का सिंथेसिस होता है। लैक्टेट जो होता है पायरुवेट, पायरुवेट लैक्टेट में कन्वर्ट होता था, और लैक्टेट जो होता है पायरुवेट में कन्वर्ट हो सकता है। ये एक रिवर्सिबल रिएक्शन होती है। लैक्टेट जो होता है जब पायरुवेट में कन्वर्ट होगा तो एनएडीएच का फॉर्मेशन होता है। एंजाइम कौन सा होता है? Lactate dehydrogenase. Lactate convert into the pyruvate, presence of the lactate dehydrogenase enzyme, और एनएडीएच का फॉर्मेशन होता है। और पायरुवेट बन जाएगा तो पायरुवेट से फिर क्या है, रिवर्सल रिएक्शन चलेंगे वही। पायरुवेट से बनेगा phosphoenol pyruvate, two phosphoglycerate, three phosphoglycerate, one three BPG, glyceraldehyde three phosphate, fructose one six bis phosphate. उससे बनेगा क्या, वो कन्वर्ट हो जाएगा फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट कन्वर्ट हो जाएगा ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में, then glucose six phosphate convert हो जाएगा ग्लूकोज में, presence of the glucose six phosphatase enzyme. ठीक है, ये हो जाएगा लैक्टेट से ग्लूकोज का सिंथेसिस। अब हम देखते हैं प्रोपियोनेट जो है, प्रोपियोन, प्रोपियोनेट से कैसे ग्लूकोज का सिंथेसिस होता है। ठीक है, प्रोपियोनाइल एक होता है propionyl coenzyme A, propionyl coenzyme A convert हो जाता है मेथाइल मेलोनिल कोएंजाइम ए में। प्रोपायोनिल कोएंजाइम ए कन्वर्ट हो गया मिथाइल मेलोनिल कोएंजाइम ए में, presence of the propionyl coenzyme A carboxylase. ठीक है, और क्या है यहाँ पे एटीपी लगता है, बायोटिन कोफैक्टर प्रेजेंस होता है और सी ओ टू ऐड होता है। ए बी सी से याद रखेंगे, A for A T P, B for biotin और सी फोर सी ओ टू। ठीक है, तो प्रोपायोनिल कोएंजाइम ए कन्वर्ट हो जाता है methyl malonyl, methyl malonyl coenzyme A में कार्बोक्सिलेज एंजाइम की प्रेजेंस में, और एटीपी लगता है, सी ओ टू ऐड होता है और बायोटिन कोफैक्टर प्रेजेंट होता है। Methyl malonyl coenzyme A, methyl malonyl coenzyme A convert हो जाता है सक्सिनिल कोएंजाइम ए में म्यूटेज एंजाइम की प्रेजेंस में, और प्रेजेंस होती है बी ट्वेल्व कोएंजाइम की। ठीक है, म्यूटेज एंजाइम कन्वर्ट कर देगा मिथाइल मेलोनिल कोएंजाइम ए को सक्सिनिल कोएंजाइम ए में, और सक्सिनिल कोएंजाइम ए क्या होता है, टीसीए साइकिल का क्या होता है, इंटरमीडिएट होता है। टीसीए साइकिल का क्या है, इंटरमीडिएट होता है। सक्सिनिल कोएंजाइम ए से फिर क्या टीसीए साइकिल का इंटरमीडिएट है, तो रिएक्शन सक्सिनिल कोएंजाइम में कन्वर्ट हो जाएगा ऑक्सैलो एसीटेट में। इसके जब सक्सिनिल कोएंजाइम में ऑक्सैलो एसीटेट में चेंज होता है टीसीए साइकिल में, ऑक्सैलो एसीटेट फिर क्या बना लेगा, फास्फेनॉल पायरुवेट में कन्वर्ट हो जाएगा, और फास्फेनॉल पायरुवेट से फिर क्या है, देन वही रिएक्शन क्या है, रिवर्सल हो जाएंगे। फास्फेनॉल पायरुवेट से टू फॉस्फोग्लिसरेट बनेगा, थ्री फॉस्फोग्लिसरेट बनेगा, वन थ्री बिस फॉस्फोग्लिसरेट बनेगा, ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट बनेगा, Fructose one six phosphate, fructose one six phosphate convert हो जाएगा फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में, presence of the fructose one six bis phosphatase, और fructose six phosphate, fructose six phosphate convert हो जाएगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज में। कौन सा एंजाइम की प्रेजेंस में? ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज एंजाइम। सारी रिएक्शन को कॉमन है, बस स्टार्टिंग की रिएक्शन जो है थोड़ी डिफरेंस है। तो ये हो गया प्रोपा, प्रोपाइनल कोएंजाइम ए से क्या है, किसका फॉर्मेशन, ग्लूकोज का। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं gluconeogenesis फ्रॉम ग्लिसरॉल। ग्लिसरॉल से कैसे ग्लूकोनियो मतलब कि ग्लूकोज का फॉर्मेशन होता है। ग्लिसरॉल की यदि बात करें तो ग्लिसरॉल जो होता है कन्वर्ट हो जाता है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में। ग्लिसरॉल जो होता है कन्वर्ट हो जाता है ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट में, presence of the glycerokinase enzyme. Glycerol glycerol convert हुआ ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट में, कौन से एंजाइम प्रेजेंस में? ग्लिसरोकाइनेज एंजाइम की प्रेजेंस में। ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट जो होता है ये कन्वर्ट हो जाता है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट में। Glycerol three phosphate convert into the dihydroxy acetone phosphate, presence of the glycerol three phosphate dehydrogenase enzyme. कौन सा एंजाइम है? Dehydrogenase enzyme. अब डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट, ये रहा डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट तक रिएक्शन कंप्लीट हो गई। इससे क्या बनेगा? फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट बनेगा, वो कन्वर्ट हो जाएगा फ्रक्टोज सिक्स फास्फेट में, presence of the fructose one six bis phosphatase enzyme. ठीक है, अब फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट होगा ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट कन्वर्ट हो जाता है ग्लूकोज में, presence of the glucose six phosphatase enzyme. ठीक है, तो इस तरह ग्लिसरॉल से क्या ग्लूकोज की सिंथेसिस हो जाती है। ग्लिसरॉल कन्वर्ट हुआ था ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट में और ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट कन्वर्ट होता है डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन फास्फेट में। ठीक है, यहाँ एंजाइम काम आता है ग्लिसरोकाइनेज और यहाँ डीहाइड्रोजिनेज। नेक्स्ट हम देखते हैं ग्लूकोज की सिंथेसिस अमीनो एसिड से। अमीनो एसिड से बात करें तो ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड क्या फॉर्म फॉर्म बनाते हैं पायरुवेट या other intermediate of TCA cycle. TCA cycle के अदर इंटरमीडिएट का या पायरुवेट का फॉर्मेशन होता है ग्लूकोजेनिक अमीनो एसिड से। बट इसका एक एक्सेप्शन है, ऑल अमीनो एसिड बनाते हैं पायरुवेट, बट दो नहीं बनाएंगे, एक तो ल्यूसिन नहीं बनाता, एक लाइसिन नहीं बनाता। ल्यूसिन और लाइसिन से पायरुवेट का फॉर्मेशन नहीं होता है, ये ध्यान रखने वाली बात है। तो ये हो गया क्या gluconeogenesis का प्रोसेस, इसकी रिएक्शन। हमने देखा क्या gluconeogenesis, ग्लूकोज की सिंथेसिस देखी अमीनो एसिड से, ग्लिसरॉल से देखी, ग्लिसरॉल से प्रोपियोनेट से देखी और एक देखा लैक्टेट से। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं इसका रेगुलेशन कैसे होता है। रेगुलेशन की यदि बात करें gluconeogenesis का तो चार मेन की एंजाइम होते हैं। कौन कौन से? एक होता है पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम जो कन्वर्ट करता था किसको? पायरुवेट को। किसमें? पायरुवेट को कन्वर्ट करता था ना ऑक्सैलो एसीटेट में, पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम, ये की एंजाइम होता है। एक एंजाइम होता है PEP carboxykinase, phosphoenol pyruvate carboxykinase enzyme, जो क्या करता है ऑक्सैलो एसीटेट को कन्वर्ट करता था फास्फोइनोल पायरुवेट में। एक एंजाइम होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेटेज जो कन्वर्ट करता था ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट को ग्लूकोज में। और एक होता है fructose one six bis phosphatase, fructose one six bis phosphatase जो एंजाइम है कन्वर्ट करता था किसको? फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट को फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट में। तो ये चार की एंजाइम हो गए, ठीक है। ये क्या करते हैं, रेगुलेट करते हैं gluconeogenesis का। कौन कौन सी मैकेनिज्म से रेगुलेट करते हैं? सबसे पहली मैकेनिज्म है एक इंडक्शन है रिप्रेशन मैकेनिज्म। इंडक्शन और रिप्रेशन मैकेनिज्म, इंसुलिन जो होता है, इंसुलिन वो इनहिबिट करता है पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम को। इंसुलिन इनहिबिट कर देगा पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम को। जब पायरुवेट कार्बोक्सिलेज एंजाइम इनहिबिट हो गया तो gluconeogenesis प्रोसेस भी क्या हो जाता है, इनहिबिट हो जाता है। एक हम बात करते हैं ग्लूकागोन। ग्लूकागोन जो होता है इंड्यूस करता है gluconeogenesis को, ग्लूकोज की सिंथेसिस को प्रमोट करता है ग्लूकागोन। ग्लूकागोन क्या होता है, एक हार्मोन होता है, ठीक है। ग्लूकागोन हार्मोन होता है, पेनक्रियाज के अल्फा सेल से सीक्रेट होता है, ठीक है। ये इंड्यूस करता है ग्लूकोज की सिंथेसिस को। नेक्स्ट मैकेनिज्म की हम बात करें तो एक होती है covalent modification of enzyme. Enzyme का क्या होगा, कोवेलेंट मॉडिफिकेशन होता है, ठीक है। इसमें क्या होगा, फॉस्फोराइलेशन होगा। कोवेलेंट मॉडिफिकेशन जो है एंजाइम का, इसमें कौन सी रिएक्शन होती है, फॉस्फोराइलेशन होता है। जिससे क्या होता है, साइक्लिक एएमपी का प्रोडक्शन क्या है, बढ़ जाता है, इंक्रीज साइक्लिक एएमपी, जो क्या करता है, एक्टिवेट करता है प्रोटीन काइनेज को, और प्रोटीन काइनेज एक्टिवेट होगा तो क्या ग्लूकोज की सिंथेसिस बढ़ती है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एलोस्टेरिक रेगुलेशन। एलोस्टेरिक रेगुलेशन में एक होता है एलोस्टेरिक मॉड्यूलेटर, एक होता है एलोस्टेरिक इनहिबिटर। मॉड्यूलेटर जो होता है, एक्टिवेटर जो होता है वो तो होता है acetyl coenzyme A. Allosteric regulation में एलोस्टेरिक एक्टिवेटर होता है एसिटिल कोएंजाइम ए और इनहिबिटर होता है fructose two six phosphatase, fructose two six bis phosphatase, ठीक है। एलोस्टेरिक रेगुलेशन में एसिटिल कोएंजाइम ए, ये क्या है, एलोस्टेरिक, एलोस्टेरिक क्या एक्टिवेटर, और एलोस्टेरिक इनहिबिटर होता है fructose two six bis phosphatase. Acetyl coenzyme A activate करता है पायरुवेट कार्बोक्सिलेज को, जो क्या करेगा, इंक्रीज करेगा ग्लूकोज के प्रोडक्शन को। तो ये तीन मैकेनिज्म थी, इंडक्शन एंड रिप्रेशन मैकेनिज्म, एक थी कोवेलेंट मॉडिफिकेशन ऑफ एंजाइम और एक था एलोस्टेरिक रेगुलेशन, जिससे gluconeogenesis का जो प्रोसेस है, जो पाथ है, वो क्या है, रेगुलेट होता है, ठीक है। तो इस तरह जो ये टॉपिक है gluconeogenesis का क्या है, कंप्लीट होता है। प्लीज कमेंट करके बताएं आपके टॉपिक कैसा लगा। Do share and subscribe my YouTube channel medcom study, bell icon दबाना नहीं भूलें। Thank you for watching.